दोस्तों, आज मैं एक नई सीरीज शुरू कर रहा हूँ Electricity के बारे में। Electricity से रिलेटेड जो भी टॉपिक्स होते हैं वो मैं इसके अंदर कवर करूंगा। जैसे जनरेटर से रिलेटेड हो गए, Electricity के अंदर frequency होती है, पावर फैक्टर होते हैं, लोड्स होते हैं, इनके ऊपर मैं नई सीरीज शुरू कर रहा हूँ। और आज मैं इसकी फर्स्ट सीरीज शुरू कर रहा हूँ जिसके अंदर मैं आपको Electricity में frequency बताऊंगा कि frequency क्या होती है और ये 50 हर्ट्ज 60 हर्ट्ज क्या होती है। और मेरी कोशिश रहेगी इस वीडियो में आपको frequency के बारे में कंप्लीट डिटेल मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त शील खन्ना, etechnicaljigyasa से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, Electricity दो प्रकार की होती है, एक होती है स्टैटिक और एक होती है डायनामिक। अब स्टैटिक Electricity क्या होती है दोस्तों, आपने देखा होगा बचपन के अंदर छोटे बच्चे अपने एक बैलून फुलाकर, गुब्बारा फुलाकर अपने बालों के ऊपर रगड़ते हैं, तो उसके अंदर कुछ अट्रैक्शन होती है, कुछ इलेक्ट्रिक करंट जनरेट होता है थोड़ा सा, वो स्टैटिक Electricity होती है। और दूसरी जो Electricity होती है वो डायनामिक होती है। डायनामिक Electricity के अंदर दो तरह की Electricity होती है, एक होती है alternating current और एक होता है direct current. Alternating current वो होता है जो हम घरों में यूज करते हैं, हमारे घरों में जो सप्लाई आती है वो एसी सप्लाई होती है। और जो direct current होता है ये वो होता है जो कि हम बैटरी से यूज करते हैं, जो कि हमें बैटरी से मिलता है, सेल से मिलता है, हमारे को डायरेक्ट सोलर से मिलता है, वो हमारा direct current होता है। अगर आप अल्टरनेट करंट को देखें, जैसे इसके नाम से ही पता चल रहा है अल्टरनेट मतलब बदल रहा है ये, तो ये करंट जो है ये चेंज होता है। अब इसको हम alternating current बोलते हैं, जिसकी साइकिल इस तरह से होती है। और जो डीसी करंट होता है बिल्कुल स्ट्रेट चलता है, बिल्कुल स्ट्रेट चलता है डीसी करंट, इसके अंदर कोई साइकिल नहीं होती है। और अल्टरनेट जो करंट होता है इसके दो होते हैं, एक फर्स्ट फेज और एक थ्री फेज। जैसे आपने देखा होगा हमारे घरों में एक सप्लाई आती है सिंगल फेज की और एक सप्लाई आती है हमारे यहाँ थ्री फेज की, तो वो alternating current के अंदर होता है। तो आज हम alternating current के अंदर देखते हैं कि इसके अंदर जो frequency होती है उसका क्या महत्व है, उसका क्या यूज़ है, क्योंकि हमारे घरों में जो frequency आती है वो 50 हर्ट्ज के अंदर frequency आती है। तो आज हम इसी को समझते हैं कि 50 हर्ट्ज जो है ये क्या होता है। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं हमारे घरों में अल्टरनेट करंट आता है। अल्टरनेट करंट हमारे घर में जो होता है वो 50 हर्ट्ज के ऊपर आता है। इसकी जो हमारी इसमें जो frequency प्रेजेंट होती है ये 50 हर्ट्ज होती है। 50 हर्ट्ज साइकिल बनता है, वो कैसे बनता है इसको हम इस ग्राफ से समझते हैं। अब दोस्तों, जब हमारा जो करंट होता है
वो जीरो से मूव करता है।
मूव करने के बाद ये मैक्सिमम पे जाता है 220 वोल्ट के ऊपर, क्योंकि हमारे यहाँ 220 वोल्ट आती है। और उसके बाद ये जो करंट होता है वापस नीचे आता है ज़ीरो के ऊपर, यहाँ पर ये फिर दोबारा ज़ीरो पे आ जाता है। ये इसका पॉजिटिव साइकिल कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद ये करंट जो है हमारा दोबारा नीचे की तरफ जाता है, ये माइनस में मैक्सिमम 220 पर जाता है, माइनस के अंदर 220 पर जाता है। और जब 220 पर जाता है फिर ये वापस ज़ीरो की तरफ आता है। जब ये वापस ज़ीरो की तरफ आता है तो ये एक पूरा साइकिल कंप्लीट करता है, जिसमें हाफ साइकिल इसका पॉजिटिव का होता है, हाफ साइकिल इसका नेगेटिव का होता है। जब ये पूरा एक साइकिल कंप्लीट करता है, ये हमारा जो है ये पूरा एक हर्ट्ज होता है। और ये जो है ये हमारा एक सेकंड में जितने साइकिल कंप्लीट होते हैं उतने हर्ट्ज होते हैं। तो इस, इस केस के अंदर हमारा एक सेकंड के अंदर एक साइकिल कंप्लीट हुआ है, तो ये एक हर्ट्ज की frequency होगी। इसको हम बोलते हैं one hertz is equal to one cycle per second. एक सेकंड में अगर एक साइकिल कंप्लीट कर रहा है तो वो हमारी वन हर्ट्ज की frequency होती है। इससे आपको क्लियर हो गया होगा कि हर्ट्ज क्या होता है। अब दोस्तों हम डीसी में देखते हैं। डीसी के अंदर क्या होता है, कोई frequency नहीं होती, ये बिल्कुल स्ट्रेट चलता है जैसे कि आप जानते हैं। अब डीसी करंट जो होता है इसके अंदर जो करंट होता है वो सिर्फ एक ही डायरेक्शन में फ्लो करता है। एग्जाम्पल के लिए जैसे ये हमने एक सर्किट बनाया है, इसमें ये बैटरी से करंट जा रहा है, ये इसकी डायरेक्शन ये है, ये फ्लो हो रहा है और यहाँ पे हमारा बल्ब जल जाएगा और बल्ब जलने के बाद ये हमारा यहाँ से जाके बैटरी से सर्किट कंप्लीट हो जाएगा। इसकी डायरेक्शन सिर्फ एक ही तरफ रहेगी। अगर इसकी डायरेक्शन हम इसमें चलाना चाहें तो वो नहीं फ्लो होगा, करंट फ्लो नहीं होगा। इसलिए जो डीसी होती है इसके अंदर हमारा जो करंट है वो सिर्फ एक ही डायरेक्शन में फ्लो करता है। अब दोस्तों हम देखते हैं frequency क्या होती है। दोस्तों frequency जो होती है वो एक सेकंड में करंट अपनी जो दिशा बदलता है उसको frequency कहते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो एक सेकंड है, एक सेकंड में करंट पहले यहाँ आएगा, उसके बाद पॉजिटिव से फिर ये नेगेटिव की तरफ आएगा। तो इस तरह से करंट ने अपनी दिशा चेंज करी है, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ गया है, तो इसको हम एक हर्ट्ज बोलते हैं। इसकी जो यूनिट होती है करंट frequency को नापने की वो हर्ट्ज होती है। और दूसरी तरफ से अगर हम देखें तो जो frequency होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट होती है रोटेटिंग स्पीड ऑफ जनरेटर। जैसे जैसे जनरेटर की जो स्पीड होती है वो अगर अप होगी तो frequency बढ़ जाएगी, अगर डाउन होगी तो frequency डाउन हो जाएगी। और दोस्तों ये जो frequency जो यूनिट होती है हर्ट्ज, ये एक हम जर्मन के साइंटिस्ट थे जिनका नाम था हेनरिक रुडोल्फ हर्ट्ज। ये अठारह सौ सत्तावन से अठारह सौ चौरानवे तक थे। जो इनका जन्म है वो 22 फरवरी अठारह सौ सत्तावन को हम्बर्ग में हुआ था। इन्होंने frequency के हर्ट्ज को डिफाइन किया था, इसलिए इनके नाम के ऊपर frequency की जो यूनिट है वो हर्ट्ज होती है। अब हम समझते हैं थ्री हर्ट्ज frequency का क्या मतलब होता है। एक साइकिल को कंप्लीट होने में एक सेकंड लगता है, इसको हम वन हर्ट्ज बोलते हैं। ऐसी अगर ये तीन साइकिल कंप्लीट होते हैं, ये सेकंड साइकिल कंप्लीट हो गया, ये तीसरा साइकिल कंप्लीट हो गया, तो ये एक सेकंड में अगर तीन साइकिल कंप्लीट होते हैं इसको हम बोलते हैं थ्री हर्ट्ज की frequency. ये पूरा एक सेकंड का टाइम है, ये पूरा एक सेकंड का टाइम है और इसके अंदर हमारा ये तीन साइकिल कंप्लीट हो गए हैं, तो इसको हम थ्री हर्ट्ज की frequency बोलते हैं। अब दोस्तों हम आते हैं 50 हर्ट्ज का क्या मतलब होता है, जो कि हमारे भारत के अंदर 50 हर्ट्ज की frequency यूज होती है।
इसका मतलब ये होता है।
50 हर्ट्ज का मतलब ये होता है कि 50 साइकिल्स पर सेकंड। अभी हमने देखा था कि एक सेकंड में एक साइकिल कंप्लीट हो रहा है, वो वन हर्ट्ज होता है। फिर तीन साइकिल एक सेकंड में कंप्लीट हो रहे हैं, वो थ्री हर्ट्ज होता है। अब आप ये ग्राफ देखिए, ये वाला ग्राफ, इसके अंदर 50 साइकिल कंप्लीट हो रहे हैं ये पूरे एक सेकंड के अंदर। इसको हम बोलते हैं 50 हर्ट्ज की frequency. ये एक सेकंड के अंदर 50 बारी ये ऐसे नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव में जाता है। एक सेकंड में जितने ये साइकिल कंप्लीट करता है वो उसकी frequency होती है। ये 50 हर्ट्ज की frequency इसलिए इंडिया में बोली जाती है। जो भी हमारा इलेक्ट्रिक जनरेशन सिस्टम होता है, जनरेटर होते हैं, वो जनरेटर इस तरह से मूव करते हैं कि जब वो एक सेकंड में वो रोटेशन लेते हैं तो वो 50 हर्ट्ज की frequency कंप्लीट करता है, उसके अंदर 50 साइकिल कंप्लीट हो जाते हैं जो कि नेगेटिव और पॉजिटिव में जाते हैं। उसको हम 50 हर्ट्ज की frequency बोलते हैं। अब दोस्तों हम आते हैं 60 हर्ट्ज के ऊपर। 60 हर्ट्ज की जो frequency होती है वो यूएसए में इस्तेमाल होती है, कनाडा में इस्तेमाल होती है, कई यूरोपियन कंट्रियों में ये इस्तेमाल होती है। अब 60 हर्ट्ज का भी सेम सिस्टम है। अगर एक सेकंड के अंदर हमारे ये साइकिल 60 साइकिल कवर कर लेते हैं, 60 साइकिल, तो हमारी वो 60 हर्ट्ज की frequency हो जाती है। जैसे कि आप ये देख रहे हैं, ये हमारे एक सेकंड में 60 साइकिल कवर हो रहे हैं, ये पूरे के पूरे आप देख रहे हैं। ये हमारी frequency जो है वो 60 हर्ट्ज की frequency हो जाती है। कि अब दोस्तों इसका अगर हम एक एग्जांपल देखते हैं एनिमेशन से, ये हमारी 50 हर्ट्ज की frequency है। 50 हर्ट्ज की frequency में क्या होता है, जब ये पॉजिटिव की तरफ होती है तो हमारा बल्ब जलता है यहाँ पर, और जब ये नेगेटिव में चली जाती है तो हमारा बल्ब बुझ जाता है। ये सारी प्रक्रिया इतनी फास्ट होती है कि हमें आंखों से नजर नहीं आती है। एक सेकंड में 50 बारी बल्ब जलता है, 50 बारी बल्ब बुझता है। जैसे कि हम देखते हैं, इस बल्ब को हम एनिमेशन के थ्रू देते हैं, देखिए ये जल रहा है, बंद हो रहा है। ये एक सेकंड में 50 बारी जलेगा और बंद होगा, 50 बारी जलेगा और ये बंद होगा। ये 50 हर्ट्ज की frequency होती है जो कि हमें आंखों से नजर नहीं आती बल्ब के अंदर।
दोस्तों मैंने अभी आपको एसी में दिखाया किस तरह से हमारा बल्ब जो होता है वो जलता है और बुझता है। अब मैं आपको डीसी के अंदर दिखाता हूँ। डीसी के अंदर क्या होता है कि ये जो हमारा करंट होता है एक ही डायरेक्शन में चलता है। इसको अगर आप 12 वोल्ट दे रहे हैं तो इसके अंदर हर पॉइंट के ऊपर हमें 12 वोल्ट ही Electricity मिलेगी। दोस्तों मैंने आपको अभी एसी बल्ब चला के दिखाया कि किस तरह से वो फ्लिकरिंग कर रहा था। बल्ब जो होता है वो जलता है और बुझता है। अब मैं आपको ये डीसी में दिखाता हूँ। डीसी के अंदर मेरी कार के अंदर मैं आपको बल्ब जला के दिखाता हूँ और उसका वीडियो से शूट करके दिखाता हूँ। और ये जो बल्ब है कार का, ये डीसी करंट ले रहा है और ये बिल्कुल कॉन्टिन्यूअस जलता है। जैसे एसी में बल्ब बंद हो रहा था और जल रहा था, लेकिन डीसी के अंदर ये रेगुलर जलता रहता है, जैसे कि आप ऊपर पिक्चर में देख रहे हैं। इससे पता चलता है कि हमारे डीसी में कोई भी साइकिल जनरेट नहीं होते हैं, डीसी कॉन्टिन्यूअस चलती है जिसके अंदर कोई भी साइकिल नहीं बनता।
दोस्तों आप समझते हैं कि frequency में जो एक साइकिल होता है, जैसे हमारी 50 हर्ट्ज की frequency है, उसमें एक साइकिल को कितना टाइम लगता है कंप्लीट होने में, ये हम इस फॉर्मूले की हेल्प से समझते हैं। अब देखिए दोस्तों, एक hertz is equal to one cycle per second. एक सेकंड में अगर एक साइकिल कंप्लीट होता है उसको हम एक हर्ट्ज बोलते हैं। अब हमें इसका टाइम निकालना है कि इसका टाइम कितना लगता है एक साइकिल को कंप्लीट होने में। जो टाइम होता है वो होता है हमारा time taken to complete one cycle, मतलब time is equal to one divided by F. F जो है इसमें हमारी frequency होती है, ये पॉजिटिव टू नेगेटिव साइकिल होता है। अब अगर हम इस फॉर्मूले को देखें कि time is equal to one divided by F, इसके अंदर एफ जो है वो हमारी frequency है। अब वन को हम 50 से जब हम डिवाइड करेंगे तो उसका जो हमारा आंसर आएगा 0.02 सेकेंड। आप सोचिए कि ये एक सेकंड के पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो टू हिस्से में एक साइकिल कंप्लीट कर जाता है, कितना कम पीरियड है। इसकी वजह से जो बल्ब होता है वो हमें जलता और बुझता तो है, लेकिन हम उसको आंखों से नहीं देख सकते हैं। हमें लगता है कि ये बल्ब लगातार चल रहा है, लेकिन वो 50 बारी बुझता है, 50 बारी जलता है, इसलिए हमें आंखों से वो नजर नहीं आता।
दोस्तों ये वीडियो लंबा हो रहा है, frequency का मैं नेक्स्ट पार्ट आगे बनाता हूँ और उसके अंदर मैं आपको frequency के बारे में और भी डिटेल में बताता हूँ। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग।